इसराइल हमास युद्ध की वज़ा से यमन का हूती इसराइली सेना को राफा में रोकने के लिए लगातार आरब सागर, हिंद महा सागर और लाल सागर में इसराइल और अमेरिकी जहाजों पर हमले कर रहा है इसके अलावा हूती लाल सागर से सीधे इसराइल के इलट शहर पर कई ड्रोन्स और मिसाइल हमले कर चुका है हानक इन में से अधिकतर हमलों को इसराइल और उसके सहयोगी देशों की सेनाओं ने नाकाम कर दिया है लेकिन अब हूती ने एक बार फिर से इसराइल पर हमला किया है हूती का कहना है कि उसने इसराइल के कबजे वाले फिलिस्तीन यानी इलट पर एक बैलेस्टेक मिसाइल दागी है हूती ने इसे फिलिस्तीन बैलेस्टेक मिसाइल का नाम दिया है हूती का कहना है कि उसने ये मिसाइल कबजे वाले फिलिस्तीन में इसराइली सैने टार्गेट के खिलाफ तैनात की है हूती के प्रवक्ता याया सारी का कहना है कि ये मिसाइल उमाल रश्रश में मिलिटरी टार्गेट पर दागी है प्रमीत्की अए़ये होसु प्रेशिया है फमसिते कि अअने इ सरिक्ते जितने एलूज इने जल्देना इ feu उर उतिant इने लुद, एक की अवार इंच लेत heh इसे हुआ है वंते हैं, इसे हैं हुना वही इस हमले को लेकर इसराइली सेना का भी बयान आया है इस हमले को लेकर आईडियाफ का कहना है कि तीन माई दो हजार चौबिस को लाल सागर में यमन की तरफ से एक बेलेस्टिक मिसाइल इलक की तरफ दागी गई थी जिसे इसराइल के लॉंग रेंज एरो एर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया था आईडियाफ का कहना है कि ये मिसाइल हूती द्वारा दागी गई थी जिसे एरो एर डिफेंस सिस्टम ने इंटरसेप्ट कर लिया था इसराइली सेना का कहना है कि एक जमीन से जमीन पर वार करनेवाली मिसाइल से भूती की मिसाइल को मार गिरायं गया है हाला कि इस हमले को लेकर इलट में हवाई हमले के साइरन भी बजबुठे थे और इस हमले को लेकर सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी वायरल हो रहा है जिसमें एरो एर डिफेंस सिस्टम की मिसाइल का धुआ आस्मान में नज़र आ रहा है बताय जा रहा है कि ये वीडियो एलट इलाके का है हाला कि ये पहली बार नहीं है जब हूती ने इरान पर हमला किया हो इससे पहले भी हूती ने इसराइल पर कई बैलेस्टिक, क्रूस मिसाइले और ड्रोन फायर किये है हाला कि इन में से अधिकतर हमलों को इसराइली एर डिफेंस सिस्टम ने इंटरसेप्ट करना काम किया है